नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे डिफरेंस बिटवीन Bariatric Surgery और जो tummy tuck या liposuction है। सो बेसिकली Bariatric surgeries वो ऑपरेशन है जो पेट के अंदर आपके स्टमक या छोटी आंत को कुछ हद तक चेंज करके आपको जनरलाइज्ड वेट लॉस देते हैं, यानी कि सिर से लेके पैर तक आपके अंदर के जो ऑर्गन्स हैं उनको भी मिला के हर जगह जहां फैट है वो फैट धीरे धीरे डिसॉल्व हो जाएगी। लेकिन liposuction या tummy tuck जो है ये किसी एक हिस्से की वेट लॉस या उसके अंदर की जो शेप है उसे चेंज करने के लिए, यानी कि अगर हम liposuction थ्रोट पे करते हैं तो सिर्फ थ्रोट का एरिया या उसके फैट कम होगी, और अगर हम एब्डोमेन पर करते हैं या चेस्ट पर करते हैं तो उसी हिस्से से कुछ हद तक वेट लॉस या उस हिस्से से चर्बी कम होगी और उससे उसकी शेप बेटर होगी। सो ये ऑपरेशन जो हैं ये बॉडी कंटूरिंग ऑपरेशंस हैं, जबकि इन्हें हम as such weight loss operation नहीं कह सकते। और जो बेरिएट्रिक सर्जरीज हैं ये बेसिकली जनरलाइज्ड वेट लॉस करती हैं। बेरिएट्रिक सर्जरीज कई टाइप्स की हो सकती हैं, जिसमें सबसे कॉमन है स्लीव गैस्ट्रेक्टमी, जिसमें हम स्टमक को छोटा करके उसका जो एक्सेस पार्ट है उसे रिमूव कर देते हैं ताकि आपकी हंगर कम हो जाए, because stomach का जो एक्सेस पार्ट है उससे हंगर हार्मोन्स बनते हैं। आपकी इंटेक कम हो जाए because stomach का साइज अब बहुत छोटा हो गया है। आपको भूख जल्दी मिटे क्योंकि स्टमक छोटा है तो आप थोड़े से खाने से ही पेट भरा भरा फील करेंगे और खाना जो है शरीर में कम एब्जॉर्ब हो, क्योंकि अभी जो स्टमक छोटा हो गया है तो खाना बहुत तेजी से आगे निकलेगा और शरीर में कम एब्जॉर्ब हो। इससे बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस भी होते हैं, जिससे वेट के साथ साथ आपके साथ जो मोटापे से जुड़ी हुई बीमारियां हैं जैसे शुगर, बीपी, ये सब भी ठीक हो जाते हैं। इसी तरह जो second most common bariatric surgery है वो मिनी गैस्ट्रिक बाईपास है, जिसमें हम स्टमक का एक छोटा ट्यूब बनाते हैं और उसे छोटी आंत से जोड़ देते हैं ताकि जो छोटी आंत का पहला हिस्सा है जिसमें खाना एब्जॉर्ब होना है वो बाईपास हो जाए। सो इससे भी भूख कम होगी, इससे आपका खाने का इंटेक कम होगा और खाना जहां एब्जॉर्ब होना था उस हिस्से में खाना ना जाने की वजह से आपका इंटेक या एब्जॉर्प्शन भी कम होगा। इसके साथ साथ अनडाइजेस्टेड फूड डिस्टल इंटेस्टाइन को डायरेक्टली टच करता है, इससे बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस आते हैं जिससे शुगर, बीपी, कोलेस्ट्रॉल और बहुत सारी बीमारियां जो मोटापे से जुड़ी हुई हैं वो सब भी बेटर होती हैं या ठीक हो जाती हैं। इसे अगर हम liposuction से कंपेयर करें तो liposuction का मतलब है लाइपो मीन्स फैट और सक्शन मीन्स किसी सक्शन की फोर्स से फैट को निकालना। तो liposuction में हम बहुत छोटे से होल से एक लंबा कैनुला डालते हैं जिससे कि हम फैट को सक कर लेते हैं, उस एरिया से बहुत हद तक रिमूव कर देते हैं। फैट सेल्स उस एरिया से निकलने की वजह से उस एरिया का जो मोटापा है वो इमीडिएटली कम हो जाएगा और आपको बेटर फीलिंग आएगी। इसका फायदा ये है कि इसमें आपका डाइजेशन या बॉडी अदरवाइज नॉर्मल रहेगी, लेकिन नुकसान ये है कि ये किसी एक हिस्से या एक या दो हिस्सों पर ही किया जा सकता है। इससे जनरलाइज्ड वेट लॉस नहीं होगा। बॉडी के अंदर अगर कोई फैट बढ़ गई है तो वो नहीं जाएगी और जो एसोसिएटेड प्रॉब्लम्स हैं जैसे शुगर, बीपी वगैरह हैं उन पर कुछ खास असर नहीं पड़ेगा। tummy tuck में पेट के नीचे का हिस्सा अगर ज़्यादा बढ़ गया है, उसका एक एप्रन टाइप बन गया है, तो हम उसे एक बड़ा इंसिजन लगाकर रिमूव कर सकते हैं और आपकी बॉडी को बहुत ही जल्दी नॉर्मल शेप में ला सकते हैं। किस पेशेंट में कौन सा ऑपरेशन होना चाहिए? अगर आपका जनरलाइज्ड वेट लॉस होना है, यानी कि अगर आपका बी एम आई 32.5 से भी ज़्यादा है और आपकी पूरी बॉडी में फैट है, तो आपको बेरिएट्रिक सर्जरीज या बलून्स डलवाने चाहिए ताकि पूरी बॉडी से फैट जाए और आप एक हेल्दी लाइफस्टाइल जी सकें। अगर फैट किसी एक पर्टिकुलर एरिया में ही ज़्यादा है और बाकी सारी बॉडी बिल्कुल नॉर्मल है, फिर आप liposuction या tummy tuck के बारे में सोच सकते हैं। वी होप कि ये वीडियो देखकर आपको डिफरेंसेस पता लगे होंगे और आप ये डिसीजन पहले से अच्छी तरह से ले पाएंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो please like, subscribe and share this video. Thank you.